हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज बैंक निफ्टी में आपको ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट मिला, पहली बार आपका एसएल हुआ। दूसरी बात, फिर आप देखेंगे यहाँ पे आपको एक पिन बार बुलिश कैंडल भी दिखाई दी, साथ के साथ मार्केट ने नया ट्रेडिंग डे हाई आपके लिए बन चुका है। मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दिया और ये मोमेंटम आपको पकड़ने को मिला, सीधे सीधे टारगेट अचीव हुआ। कुछ लोगों ने यहाँ पे भी रिस्क लिया, पिन बार बुलिश कैंडल को इन्होंने देखा, यहाँ पे हैमर आपको देखने को मिला, हैमर टाइप से कैंडल बनी हुई है, इसके नीचे का स्टॉप लॉस लगा के इस मोमेंटम को मार्केट को पकड़ने की कोशिश की। ट्रेडिंग डे हाई पहला आपके लिए यहाँ पे रेजिस्टेंस था, फिर मार्केट ने इसका भी ब्रेकआउट दिया, यहाँ पे भी आपने कुछ क्वांटिटी ऐड की होगी। यहाँ पे मैंने ट्रेड जो किया है, मैंने किया है निफ्टी फिफ्टी में, हालांकि बैंक निफ्टी में भी लिया है, लेकिन निफ्टी फिफ्टी का अगर आप देखोगे यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी में वन साइडेड आपको मोमेंटम देखने को मिला है, काफी बेहतरीन यहाँ पे अपॉर्चुनिटी बनती हुई दिखाई दी थी। देखो कई दिन से निफ्टी फिफ्टी बुलिश चल रहा है और आज भी जब मार्केट ने यहीं पे ही ब्रेकआउट दे दिया था, मैंने यहीं पे ही एक मोमेंटम को पकड़ा था, पर लेकिन मैंने पोजीशन को होल्ड रखा। फिर यहाँ पे जब ये रिट्रेसमेंट आया, मुझे दिखाई दे रहा था कि मार्केट सपोर्ट ले रहा है। यही सिचुएशन मैंने साइड बाय साइड ऑब्जर्व करी, मैं आपको दिखाता हूँ। यहीं पे मैं आपको निफ्टी, बैंक निफ्टी का भी चार्ट लगा लेता हूँ, इससे आपको काफी आइडिया लग जाएगा कि मैं किस सिचुएशन को ऑब्जर्व करने की कोशिश कर रहा था। यहाँ पे लगा लेता हूँ, ओके एक मिनट रुक जाइए, चार्ट लगा लेते हैं। माँ ये बैंक निफ्टी में क्या सिचुएशन दिखाई दे रही थी, अभी मैं बैंक निफ्टी का एनालिसिस करूंगा आपके सामने, आप भी खुद समझेंगे। Previous Day High पे ये सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा था, वही सिनेरियो जो हमने कल देखा था वही सिनेरियो आप यहाँ पे भी देखो, निफ्टी फिफ्टी ब्रेकआउट दे रहा था, देखो सेम ही सेम अपॉर्चुनिटी मिली है। और सीधे सीधे जब ये रिट्रेसमेंट आया यहाँ पे मार्केट ने, मैंने कुछ और क्वांटिटी भी ऐड की। फिर जब मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दिया, क्योंकि मेरे लिए ट्रेडिंग डे हाई ये बन रहा था, तो जो ये क्वांटिटी मैं यहाँ पे ऐड कर रहा था, जो यहाँ पे ली थी, टारगेट सिर्फ ये था कि मार्केट ट्रेडिंग डे हाई पे दी। लेकिन अगर जब मार्केट ने इसका भी ब्रेकआउट दे दिया तो मैंने अपने स्टॉप लॉस को यहाँ पे शिफ्ट किया, और फिर जब मार्केट ने यहाँ पे भी एक बेहतरीन सरप्राइज एक्शन बनाया, यहाँ पे भी मैंने कुछ क्वांटिटी ऐड की और काफी बेहतरीन मैंने इस मोमेंटम को पकड़ा। पूरा मोमेंटम तो नहीं पकड़ पाया यहाँ तक, क्योंकि इतना सफिशिएंट हो गया था। देखो सब्र भी एक चीज होती है, जब आप करना सीख जाओगे कि आपके लिए इतना हो गया, कितना भी इससे भी ऊपर मार्केट गया कोई बात नहीं, अगर आपका यहां से संतुष्टि है तो इतना सफिशिएंट होता है। आइए फिलहाल आपको मैं बैंक निफ्टी के एनालिसिस पे दिखा रहा था, पहले लॉजिक समझेंगे हम प्रॉपर तरीके से और उसके बाद हम बाकी का डिस्कशन करेंगे।
अब बैंक निफ्टी में क्या सिनेरियो क्रिएट हो रहा है, दो दिन से सेम ही सिनेरियो क्रिएट हो रहा है। यहां पे भी आपको एक बड़ी बुलिश कैंडल देखने को मिली, यहां पे भी आपको एक बड़ी बड़ी बुलिश कैंडल देखने को मिली, यहां पे भी ये Previous Day High पे सपोर्ट ले रहा था, यहां पे भी आप देखेंगे ये Previous Day High पे सपोर्ट ले रहा है। देखो सब कुछ सेम है। यहां पे भी आपको जो पहला मोमेंटम मिला था वो ट्रेडिंग डे हाई तक मिला था, यहां पे भी आप देखो जो पहला मोमेंटम मिला ट्रेडिंग डे हाई तक मिला था। यहां पे भी मार्केट ने ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट दिया था, लेकिन ऊपर रेजिस्टेंस था, यहां पे हमने ट्रेड को इग्नोर किया था। यहां पे भी मार्केट ने ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट दिया और एक एसएल हिट किया, और फिर से आप देखेंगे ये मार्केट ने हैमर बनाया या पिन बार बुलिश कैंडल आपको यहां पे दिखाई दे रही होगी। मार्केट ने फिर से इसका ब्रेकआउट दिया, फिर से ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट दिया, फिर से आपको मोमेंटम दिया। अगर आप इन दोनों दिन को ऑब्जर्व करोगे कितना परसेंट आपको सेम दिखाई दे रहा है। और अगर आज भी आपके आपने लॉस में पोजीशन को बुक किया है बैंक निफ्टी में, फिर कुछ नहीं हो सकता आपका। सब कुछ कॉपी पेस्ट कर दिया मार्केट ने, सब कुछ कॉपी पेस्ट कर दिया, सब कुछ मैंने आपको आंखों के सामने दिखाया। यहां पे भी बुलिश कैंडल, वो बियरिश कैंडल, बड़ी गैप अप ओपनिंग, यहां पे भी बड़ी gap up opening, bearish candle, previous day high पे यहां पे भी सपोर्ट, Previous Day High पे यहां पे भी सपोर्ट, फिर ट्रेडिंग डे हाई तक मोमेंटम, यहां पे भी ट्रेडिंग डे हाई तक मोमेंटम, फिर यहां पे मार्केट ने इसका ब्रेकआउट देने की कोशिश की, यहां पे भी मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दिया, एक एसएल हिट किया और फिर मोमेंटम दिखाया। सब कुछ सेम। देखो ऑब्जर्वेशन में इतनी पावर होती है, जब आप चीजों को समझने लग जाते हो। यही सेम सिचुएशन आपको निफ्टी 50 में दिखी है। भाई निफ्टी 50 में भी अगर आप देखेंगे यही तो मोमेंटम आपको कल देखने को मिला था। ध्यान से देखो, मार्केट ने यही मोमेंटम आपको दिखाया था, लगभग लगभग सेम। यहां पे भी निफ्टी 50 में ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट मिला था, यहां पे भी मार्केट ने एक रिट्रेसमेंट करके ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट दिया। तो अगर अब भी आप प्रॉफिट नहीं बना पा रहे हो तो इसमें कहीं ना कहीं गलती कहां है? आपके समझने की, आपकी स्किल की, आपकी लर्निंग की। मंडे को क्या करने वाला है मार्केट, उसका भी हम ऑब्जर्वेशन करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको एक जानकारी और दे दूं, ये Fyers का ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म मैं इस्तेमाल कर रहा हूं फिलहाल। आज इस पे एक डेमो वीडियो भी आपको शाम तक मिल जाएगी, मैंने रिकॉर्ड कर दी है। पहले तो मैं ये बैंक निफ्टी वाली वीडियो डाल रहा हूँ, फिर डेमो वीडियो भी मिल जाएगी। वहां पे मैंने इसके सारे फीचर, जो मेरे पसंदीदा फीचर है, खासकर एंट्री वाले, ड्रैग एंड ड्रॉप, आप स्टॉप लॉस या मॉडिफिकेशन, सीधे ड्रैग एंड ड्रॉप से आप चीजों को मॉडिफाई कर सकते हैं। वन क्लिक से आप अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, वन क्लिक से टारगेट लगा सकते हैं, वन क्लिक से कहां पे आपको क्वांटिटी ऐड करनी है, सब कुछ चार्ट पे दिखाई देता रहेगा। अगर आप इसमें अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके आप इसमें अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। फिलहाल मैं ट्रेडिंग के लिए फिलहाल इसे इस्तेमाल कर रहा हूं, वहां पे मैं आपको डेमो में सारी चीजें समझाऊंगा। तो यहाँ पे आपको लॉजिक समझ में आए। मंडे को हमारी क्या स्ट्रेटेजी रहेगी उसका भी हम डिस्कशन करेंगे कि हमें किस तरीके से तैयार रहना है। लेकिन एक ऑब्जर्वेशन इस लॉजिक का लेते हैं, यह समझना काफी जरूरी है। यहां पे हमने क्या समझा था, बड़ी ग्रीन कैंडल, बड़ी रेड कैंडल, बड़ी गैप अप ओपनिंग, बड़ी गैप डाउन ओपनिंग, इन चीजों से हम दूर रहते हैं। ये चीज आपको पता है। साथ के साथ साइडवेज मार्केट, ये चारों तो एक तरह की चलती ट्रेन होती है। यहाँ पे बड़ी गैप अप ओपनिंग आपको देखने को मिली, तो इसका मतलब ना तो बाइंग का सिनेरियो क्रिएट हो रहा, ना ही सेलिंग का सिनेरियो क्रिएट हो रहा। अगर आप चलती ट्रेड में चढ़ना चाहते हैं, किस तरीके से चढ़ा जाता है, किस तरीके से मोमेंटम किया जाता है, तो यहाँ पे एक गलती मत करना। मैं आपको बता दूं, खासकर जो बिगनर्स होते हैं वो गलती क्या करते हैं, जैसे उन्होंने यहाँ पे भी ऑब्जर्व कर लिया कि मार्केट ने बड़ी गैप अप ओपनिंग दी, वापिस आया मार्केट और गैप को फिल किया। यहाँ पे मार्केट ने बड़ी गैप अप ओपनिंग दी, पहली कैंडल में मार्केट वापस आया। तो कई बार मार्केट आपको बड़ी गैप अप ओपनिंग देगा और फिर वहीं पे टाइम स्पेंड करके मोमेंटम दिखाना शुरू कर देता है, और वो इन चीजों को ऑब्जर्व करके सेलिंग पोजीशन बना के बैठ जाते हैं। ये गलती कभी भी मत करना, ठीक है। पहले प्राइस एक्शन बनने दो। इसलिए मैं कहता हूं इन्हें चलती ट्रेन, इनसे जितना दूर रहोगे उतना फायदे में रहोगे, क्योंकि एक एक कैंडल में आपके प्रॉफिट गायब कर देंगे, आपके कैपिटल को गायब कर देंगे। ऑब्जर्वेशन ही सबसे बड़ी पावर होती है। प्राइस एक्शन को समझो। जैसे कि ये पहली वाली कैंडल बनी, इसने Previous Day High पे सपोर्ट लिया। हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल क्या था? Previous Day High. ये क्या है? प्रीवियस डे क्लोजिंग, और ये क्या है हमारा? Previous Day Low. अब इस सिनेरियो को समझो। अगर मार, देखो मार्केट में यहां से मार्केट सपोर्ट लेके Previous Day High पे सपोर्ट लेके मोमेंटम दिखाना शुरू कर दिया मार्केट ने। अगर आप यहां पे पोजीशन भी लेंगे तो टारगेट सीधा सीधा ये बनता है ट्रेडिंग Day High. ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, ये आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है, ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। तो यहाँ पे हमें सिचुएशन क्या दिखाई दी, ट्रेडिंग Day High आपको ये दिखाई दे रहा है। अब अगर सेलिंग करनी होती तो हम सेलिंग कहां करते, सवाल ये है, क्योंकि अगर बियरिश कैंडल दिखाई दे रही है, क्या हम बियरिश कैंडल से नीचे जब मार्केट चलता तब सेलिंग करते? नहीं करते। आपको पता है क्यों नहीं करते, कमेंट करके बताओ। जो समझ में आया Previous डे क्लोजिंग का सपोर्ट है, जल्दी से कमेंट करना शुरू कर दो, हम सेलिंग नहीं करते, प्रीवियस डे क्लोजिंग का सपोर्ट है। इतना समझ में आया कि नहीं? जब इसका ब्रेकडाउन होता तब हम सेलिंग की अपॉर्चुनिटी देखते, क्योंकि नीचे सपोर्ट हमारा प्रीवियस डे लो है जो कि काफी दूर है, हम इस मोमेंटम को पकड़ने की कोशिश करते। तो यहां पे हमने क्या सीखा कि अगर मार्केट Previous Day High का ब्रेकडाउन देता हम सेलिंग नहीं करते, क्योंकि नीचे जो हमारी पहली कैंडल बनी है उसका लो है। जब मार्केट इसका ब्रेकडाउन दे देता क्या हम सेलिंग करते? बिल्कुल भी नहीं करते, क्योंकि नीचे प्रीवियस डे क्लोजिंग है। उम्मीद है आपने कमेंट में लिख दिया होगा नीचे प्रीवियस डे क्लोजिंग का सपोर्ट था, इसलिए सेलिंग नहीं बन रही थी।
समझ में आया? तो यहाँ से सेलिंग का सिनेरियो तो बन ही नहीं रहा था, तो क्या बाइंग करते? देखो यही तरीके होते हैं। बाइंग का ऑब्जर्वेशन हमने कहाँ से देखा? बाइंग का ऑब्जर्वेशन हमने निफ्टी 50 में देखा। भाई निफ्टी 50 में मार्केट अपने ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट देके मोमेंटम दिखा रहा था, एक बेहतरीन पॉजिटिव बुलिशनेस दिखा रहा था। तो हम सोच रहे थे कि जब हम मार्केट यहाँ पे Previous Day High पे सपोर्ट ले रहा है तो मैंने ये तो ये रिस्क लिया था, पर लेकिन रूल क्या कहता है? रूल ये कहता है कि जब मार्केट ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट दे, जो बिगनर्स है, तभी उन्हें अपॉर्चुनिटी मिलती है। मार्केट ने ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट यहाँ पे दिया और फिर एक रिट्रेसमेंट दिखाया, आपका एसएल हिट किया। कोई बात नहीं, मार्केट में प्रॉफिट लॉस चलते रहते हैं, एसएल हिट हुए, कोई बात नहीं। फिर मार्केट ने यहाँ पे आपके लिए हैमर बना दिया। तो काफी लोग हैमर पॉजिटिव कब होता है, मैं आपको हमेशा कहता हूं अगर वो सपोर्ट पे मिले। भाई हमें वो मिल जाता यहाँ पे Previous Day High पे मार्केट हैमर दिखा देता, वो हमारे लिए एक सपोर्ट था। या फिर मार्केट ट्रेडिंग डे हाई पे एक सपोर्ट दिखा देता, वो हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट चीज था। तो बेहतर यही था कि जब मार्केट फिर से आपको ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट दे, कुछ लोगों ने यहाँ पे भी अपॉर्चुनिटी को पकड़ा है, उन्होंने मुझे कमेंट किया था, तो यहाँ पे भी अपॉर्चुनिटी को पकड़ा है, कोई बात नहीं, पर लेकिन बेहतर ट्रेड आपके लिए यहीं पे बन रही थी जब मार्केट ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट, ये मोमेंटम आप पकड़ सकते थे। ठीक है, हालाँकि यहाँ पे प्रीमियम आपका इतना बेहतरीन इंक्रीज नहीं हुआ होगा क्योंकि क्विक मोमेंटम में प्रीमियम ज़्यादा इंक्रीज होता है। जैसे कि मैंने ये वाली अपॉर्चुनिटी पकड़ी थी जब मार्केट प्री, तो इसी टाइम में प्रीमियम काफ़ी बेहतरीन इंक्रीज हुआ था, कमाल का इंक्रीज हुआ था। साथ के साथ निफ्टी 50 में भी आप देखेंगे, जब निफ्टी 50 का एनालिसिस वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करूंगा वहां पे डिस्कशन करेंगे, यहाँ पे भी आप देखेंगे जो एक क्विक मोमेंटम्स आए हैं, जैसे कि यहाँ पे प्रीमियम इंक्रीज हुआ था, फिर मार्केट ने जब ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट दिया, इनमें भी एकदम से मार्केट ने क्विक क्विक मोमेंटम दिए थे, काफी एक एक ही कैंडल काफी बड़ी बड़ी बनाई थी, तो यहाँ पे भी प्रीमियम काफी अच्छे खासे इंक्रीज हुए थे। तो आइए अब सिनेरियो डिस्कस कर लेते हैं। उम्मीद है आपको लॉजिक पसंद आया होगा। देखो दोस्तों, अगर लॉजिक पसंद आ रहा है वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, कमेंट करके बताना मंडे को क्या करना है। अब उसका हम डिस्कशन कर लेते हैं, चीजों को समझने की कोशिश करते हैं क्या क्या सिनेरियो मार्केट में बन सकता है। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बेहतरीन जानकारी दे दूं, जो 25% का ऑफ चल रहा था इसमें केवल और केवल 3 दिन बचे हैं। अगर आप भी इन स्ट्रेटजीज को सीखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, आप जाके सीख सकते हैं। जैसे आप कूपन पे क्लिक करेंगे, जो अवेलेबल ऑफर है उसके नीचे क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे 25% ऑफ हो जाएगा। इस ऑफर का आप फायदा उठा सकते हैं। काफी लोगों के ये भी कमेंट आ रहे थे कि पार्ट 2 कब आएगा। दोस्तों उसमें कुछ स्ट्रेटजीज और ऐड की जा रही है, और स्ट्रेटजीज ऐड करने से पहले जैसे कि आपको पता है मैं टेस्टिंग करता हूं, तो उनकी टेस्टिंग चल रही है और भी बेहतर किया जा रहा है, जिससे कि आपको अच्छे तरीके से, खासकर जो हम उसे डिजाइन कर रहे हैं ऑप्शन बायर को ध्यान में रखते हुए कर रहे हैं, क्योंकि ऑप्शन बायर्स में क्या होता है, क्विक मोमेंटम में प्रॉफिट होते हैं।
साइडवेज मार्केट में निकलना पड़ता है या रिट्रेसमेंट में एकदम से प्रॉफिट गिर जाते हैं, तो उन्हीं चीजों को ध्यान में रखते हुए कुछ स्ट्रेटेजीज पे काम किया जा रहा है, तो इसलिए उनकी टेस्टिंग में थोड़ा सा टाइम लग रहा है। बताने को तो सीधे भी आपको स्ट्रेटेजी बताई जा सकती है, पर लेकिन आप पे कर रहे हो तो आपको पूरी तरीके से हम टेस्ट करके जो भी प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है वो हमारा हो रहा है, उन स्ट्रेटेजीज को टेस्ट करने में जो बेहतर रिजल्ट निकाल के देगी, फिर उनकी बैक टेस्टिंग होगी, तो उन्हीं चीज को ध्यान में रखते हुए तो फिलहाल अभी तक आप इन इस पार्ट वन को खत्म कर सकते हैं। फिलहाल 25% का ऑफर चल रहा है और इन इंट्राडे स्ट्रेटेजीज को सीख सकते हैं। अगर आप दोनों को कंबाइन करेंगे वो ज्यादा बेहतर रहेगा, उससे आपके ज्यादा बेहतर रिजल्ट निकलेंगे और आप चीजों को अच्छे तरीके से समझ भी पाएंगे। वापस आते हैं मंडे को हमें क्या तैयारी करनी है उन चीजों का डिस्कशन करो। अब जैसे कि हमने क्या देखा, यहाँ पे हमने एक ऑब्जर्व की चीजें, कुछ चीजें ऑब्जर्व करी, वो क्या ऑब्जर्वेशन दिखाई दे रहा है, मार्केट ने यहाँ पे टाइम स्पेंड कर दिया, ऑल टाइम हाई पे मार्केट खड़ा हुआ है, इस लेवल की मार्केट बार बार रेस्पेक्ट कर रहा है, यहीं पे हमारा Previous Day High भी रहेगा मंडे को। तो अगर मार्केट इस लेवल की रेस्पेक्ट कर रहा है, एक पैटर्न भी यहाँ पे बना रहा है मार्केट ने, जो हमारे चार पैटर्न है, ट्रायंगल वाला पैटर्न, ट्रेंड लाइन से मिलके बना हुआ पैटर्न और पैरेलल पैटर्न, आपको ये वाला पैटर्न दिखाई दे रहा है, ऊपर रेजिस्टेंस नीचे सपोर्ट। और पहले मार्केट ने सेम ही लेवल पे अगर आप देखेंगे रेजिस्टेंस बनाया, ब्रेकआउट मिलके मार्केट यहाँ पे सपोर्ट बनाया। हम ये छोटी सी बात भी जानते हैं, अगर आप पहले से सब्सक्राइबर हैं, फैमिली मेंबर्स हैं, रेजिस्टेंस है, ब्रेकआउट मिलती है वो सपोर्ट की तरह एक्ट कर रहा है, तो यहाँ पे रेजिस्टेंस था, ब्रेकआउट मिलती है वो सपोर्ट की तरह एक्ट कर रहा है, ये भी हमें पता है। तो यानी कि अगर मार्केट इस जोन में हमें दिखाई दिया तो हम कुछ नहीं करेंगे, शांति से मार्केट को ऑब्जर्व करेंगे। पॉसिबिलिटी हो सकती है मार्केट साइडवेज हो जाए। हमारे लिए अपॉर्चुनिटी कब क्रिएट होगी, जब मार्केट इस Previous Day High का ब्रेकआउट देके चलेगा तो हमारे लिए सेटअप बनेगा। Previous Day High के ब्रेकआउट वाला सेटअप आपके लिए यहां पे बेहतरीन काम करेगा, क्योंकि इसके बाद जो हमें सिचुएशन नजर आ रही है, जो रेजिस्टेंस नजर आ रहा है, हायर प्रोबेबिलिटी है कि मार्केट 45,000 तक को अप्रोच करने की कोशिश करेगा। कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा वो तो एक अलग सिचुएशन है, पर लेकिन इसे अप्रोच करने की कोशिश कर सकता है। पहली चीज। दूसरी चीज, अगर आपको ज्यादा बड़ी गैप अप ओपनिंग मिल गई तो ट्रेड नहीं करेंगे, क्योंकि दो दिन से आप लगातार देखेंगे यहां पे भी बड़ी गैप अप ओपनिंग मिली, यहां पे भी बड़ी गैप अप ओपनिंग मिली। और वीडियो के शुरुआत में ही मैंने आपको एक बात समझा दी है कि अगर बड़ी गैप अप ओपनिंग मिलती है, जैसे कि यहां पे एकदम से सेलिंग अपॉर्चुनिटी आपको मिली पहली कैंडल में, यहां पे भी सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिली, तो ये ऑब्जर्वेशन बनाने के नहीं होते कि बड़ी गैप अप ओपनिंग मिल गई मार्केट नीचे ही आएगा, आप सेलिंग करके बैठ जाओ। Previous Day High पे मार्केट ने यहां पे भी सपोर्ट लिया था, यहां पे भी सपोर्ट लिया था, फिर से सपोर्ट लेगा, ले भी सकता है, नहीं भी ले सकता है। इसलिए समझदारी उसमें होती है, शांति से बैठो, प्राइस एक्शन बनने दो, आपका सेटअप बनने दो, कोई लॉजिक होना चाहिए आपकी ट्रेड के पीछे, तभी आप एंट्री करो।
अगर आप बिना सेटअप लॉजिक के काम करने की कोशिश करोगे तो इसका मतलब आप मार्केट से कुछ भी नहीं सीख रहे हो। सिर्फ इन चीजों के भरोसे कि हमने एक दो बात मार्केट में देख ली, प्रॉफिट नहीं निकाले जाते, क्योंकि जिस दिन ये चीजें रिवर्स हो गई उसी दिन आपका सब कुछ गायब हो जाएगा। जैसे कि अगर आज किसी ने ट्रेड लेने की कोशिश की है, देखो यहां पे तो प्रीमियम नहीं घटा था, पर लेकिन आज का जो एकदम से सेलिंग का सिनेरियो है, क्योंकि मैं प्रीमियम को ऑब्जर्व कर रहा था, क्योंकि मुझे आपको ये चीज समझानी थी। यहां पे भी मैंने देखा और यहां पे भी मैंने देखा, यहां पे प्रीमियम जिन्होंने सेलिंग की होगी उनके नहीं घटे होंगे, बढ़े होंगे, क्योंकि मार्केट ने यहां पे टाइम स्पेंड किया Previous Day High के पास। यहां पे ऐसा सिनेरियो नहीं हुआ। देखो मार्केट एकदम से नीचे गया और ये एक बेहतरीन सी मार्केट ने एक लोअर विक बना रखी है, फिर बुलिश कैंडल, तो ये प्रीमियम एकदम से इन्होंने उल्टे कर दिए थे, काफी तेजी के साथ घटे थे। जो, जो जिन्होंने इस चीज को ध्यान में रखते हुए सेलिंग करने की कोशिश की होगी, डेफिनेटली वो एक अच्छा प्रॉफिट नहीं बना पाए होंगे। तो इसलिए ऑब्जर्वेशन समझो। दूसरा एक बात और, यहां पे तो चलो मार्केट साइडवेज रहा, एक पैटर्न भी बनाया हमारा। यहां पे एकदम से मार्केट ट्रेडिंग डे हाई को अप्रोच कर गया, बुलिश बुलिश कैंडल बनाते हुए सीधा अप्रोच कर गया। तो अगर वही सिचुएशन आपकी यहां पे हो जाती है और आप पोजीशन में बैठे रहते तो आप लॉस में चले जाते। समझ में आया? तो इसलिए इन चीजों को अवॉइड करेंगे, ज्यादा बेहतर रहेंगे। तो अब तक हमने क्या सिनेरियो समझा, पॉजिटिव मोमेंटम आया या गैप अप के सिचुएशन में, वहीं पे अगर मार्केट ने फ्लैट ओपन होकर नेगेटिव मोमेंटम दिखाया, हम एक चीज तो ऑब्जर्व कर रहे हैं, Previous Day High जो है और प्रीवियस डे क्लोजिंग है, ये एक ही जोन में है और यहीं पे हमारा पैटर्न बन रहा है। जब आपको इसका ब्रेकडाउन मिल जाएगा तो हमें सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी। इस सिचुएशन पे जो हमें सपोर्ट देखने को मिलेगा, पहला सपोर्ट यहां पे मिलेगा 44,600 के अराउंड। इसका ब्रेकडाउन मिल गया तो मार्केट आपको सीधा सीधा जो 28 का डे हाई है यहां पे मिलेगा, इसका ब्रेकडाउन मिल गया तो डे जो लो है 30 का, जो कि Previous Day Low है, इस जोन में आपको देखने को मिलेगा। यहां पे आती है आपको अपनी प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए। फिर देखना चाहिए कि मार्केट जो 28 का प्रीवियस 28 का जो डे क्लोजिंग है उससे नीचे जाए, तभी सेलिंग अपॉर्चुनिटीज के बारे में सोचना। सिचुएशन क्लियर हुई। अब एक और डिस्कशन कर देते हैं। ज्यादा बड़ी बड़ी गैप अप ओपनिंग आपको मिल रही है, बाई चांस आपको बड़ी गैप डाउन ओपनिंग मिल गई, उस सिचुएशन पे आप क्या करेंगे? उस सिचुएशन पे आपको ध्यान ये रखना है कि मार्केट देखो, अगर गैप डाउन ओपनिंग मिल गई तो इस जोन का तो ब्रेकडाउन दे ही चुका है मार्केट, तो ये गलती मत कर देना कि अगर गैप डाउन ओपनिंग देके मार्केट ने बुलिश कैंडल बना दी, जैसे कि यहां पे बड़ी बड़ी बियरिश कैंडल आपको देखने को मिल रही है गैप अप ओपनिंग देने के बाद, अगर गैप डाउन ओपनिंग देने के बाद मार्केट ने एक बेहतरीन सी बुलिश कैंडल बना दी तो बाइंग करके मत बैठ जाना।
और ना ही सेलिंग करके बैठ जाना। भाई अगर ये बुलिश कैंडल इस जोन के नजदीक आई तो एंट्री मत ले लेना, क्या पता मार्केट गैप डाउन ओपनिंग देके बुलिश कैंडल बनाए और इस जोन में जाके साइडवेज हो जाए। बेहतर अपॉर्चुनिटी तब भी आपके लिए इसी के बाद बनेगी। या फिर मार्केट ने एक बुलिश कैंडल बना के यहां पे टाइम स्पेंड करके ब्रेकआउट दिया, तभी अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो सकती है। तो इसलिए वेट करना प्राइस एक्शन का ऐसी सिचुएशन पे। समझ में आ गया? तो पहला काम आपका क्या है, हॉलीडे है आपकी। अगर आप इन स्ट्रेटजीज को सीखना चाहते हैं तो 25% का ऑफ चल रहा है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन मिल जाएगी। अगर आप इसे सीख चुके हैं कोई बात नहीं, नीचे Fyers का आपको लिंक मिल जाएगा, Fyers में आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। जल्दी आज ही आपको डेमो वीडियो भी मिल जाएगी, शाम तक मैंने रिकॉर्ड कर दी है, उसमें आपको सारे फीचर भी एक्सप्लेन कर दूंगा। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Fyers का लिंक मिल जाएगा, वहां पे जाके आप अपना Demat Account ओपन कर सकते हैं, उसमें ट्रेडिंग कर सकते हैं और इन इन फीचर्स का बेनिफिट उठा सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए एनालिसिस कैसे लग रहे हैं, और फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.